प्रदेश भर की तरज पर रिवा में निकाली जा रही सरकार की विकास यात्रा में सुम्बार की शाम अचानक से पत्थरा हो गया विकास यात्रा में शामिल भाजपा के जन प्रतनिधी जनसवा को संबोधित कर रहे थे तबी पहले कुछ सासमाजी तत्वों ने हंगामे की कोशिश की जिसके बाद पत्थरवाजी की जनसवा के बीच अचानक से होई पत्थरवाजी में मौजूद लोगों के बीच भगदर मच गई जिस दोरान एक बच्ची वा महिला समेथ आधा दर्जन लोग जक्नी हो गए गटना की सूचना मिलते ही मौक्य और पहुंची पुलिस ने इस्थित पर काबो पाते हुए घायलों को अस्पदाल पहुचाया है और मामले की जान शुरू कर दी है दरसल घटना जिले के हनमना थान शेत्र के नाउन खुर्द गाउं में सोंबार के शाम की है जानकारी के मुताबिक गाउं में विकास स्यात्रा पहुचने के बाद जनसभा कायोचन की आ गया था जोसदरान कुछ लोगों ने हंगामा करने का प्रयास किया उस देर इधर उदर भूमने के बाद उपद्रव्यों ने अचानक से कारिकर मस्थल से कुछ दूरी पर खड़े होकर पथरा शुरू कर दिया इससे जनसभा में भगदर के स्थित बन गई आरोपयों द्वारा बरसाए गए पथर जनसभा में शामिल होने आई लोगों को लगे जिसमें एक बच्ची घैल हो गई है जब तक लोग कुछ समझ पाते तब तक आधा दर्जन लोग पथरवाजी का शिकार हो गए बताया जाता है कि पथरवाजी की एगटना कारकमस्थल के समीप इस्थित एक घर के छट से हुई हाला कि पथरवाजी करने वाले लोग कौन है ये अभी साफ नहीं हो सका है गटना के वक्त अधेरा होने की वज़़ से ना तो आरोपियों की पहचान की जा सकी और ना ही उनकी संख्यास पस्थ हो सकी पुलिस के सामने अब तक एक व्यक्ति का नाम सामने आया है पुलिस फिलाल इस्ताने लोगों की मदद से उपद्रव्यों की पहचान करने का प्रयाज कर रही है फिलाल गटना के दौरान मची अफ्रा तफ्री का फाइदा उठा कर आरोपी फरार होने में सफल रहे पुलिस घयलों को अस्पताल पहुचाने के बाद आरोप्यों की पहचान सरगर्मे के साथ तलाश कर रही है गर्ना के समद में मौगन विधाय प्रदी पटेल का कहना है कि नाउन फुर्द गाउं में योजना बत तरीके से कुछ लोगों ने घर की छट से पत्राव किया है क्या दिनों से प्रयास के जा रहे हैं क्या लगराइ क्या लगराइ क्या लगराइ